Hello students, welcome all. बच्चों आज का टॉपिक हमारा बहुत इंटरेस्टिंग है। ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें बच्चों को बहुत ज़्यादा डाउट होती है। ओके, एटलीस्ट एनसीईआरटी पढ़ के उनको बिल्कुल समझ नहीं आता कि इस टॉपिक के क्वेश्चंस को किस तरीके से करना है। आज का हमारा जो टॉपिक है बच्चों, that is product of electrolysis. आप किस तरीके से ये प्रेडिक्ट करते हो कि किस electrolysis reaction में कौन सा प्रोडक्ट बनेगा? अगर वो मोल्टन से एक्वस में जैसे कन्वर्ट होता है, आप कंफ्यूज हो जाते हो कि बेसिकली अब क्या प्रोडक्ट बनेगा। और पेपर में आपके जितने भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन होते हैं उसमें डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं कि आपको दे देंगे सिनेरियो, आप बताएंगे बताओ इस केस में कौन सा प्रोडक्ट बनेगा। तो इस चीज़ को समझने के लिए आज का वीडियो है। अगर आप इस वीडियो को पूरा देखोगे तो बहुत अच्छे तरीके से आप बड़ी आसानी से आप ये बता पाओगे कि किसी भी पर्टिकुलर सिनेरियो में कौन सा Product of Electrolysis होगा। और उससे पहले हम ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि क्या मेन रीज़न होता है जिसकी वजह से Product of Electrolysis चेंज हो सकता है, ओके, जब वो मोल्टन से एक्वस में जाता है। तो तो सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बोलूँगा बच्चों, आप कहीं पे जो मैंने साइड में लिख रखा है नोट, ये जो चीज़ बना रखी उसको बिल्कुल नोट कर लो, बिकॉज यही बैकबोन है। अगर आपको ये चीज़ समझ आ जाती है तो आप बड़ी प्यार से, बड़ी आसानी से आप किसी भी Product of Electrolysis के क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे, क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ सिनेरियो मैंने यहाँ पे कवर कर रखा है। आप क्या करना, मैं आपको थोड़ा अगर छोटा भी दिख रहा है तो मैं आपको बता देता हूँ क्या लिखना है। सिंपली आपको ये लिखना है कि ऊपर वाले जो दो हैं, ये दो, ये रिड्यूसिंग पोटेंशियल है एंड नीचे वाले दो oxidising पोटेंशियल है। किसका? वाटर का, विद रिस्पेक्ट टू बाकी एलिमेंट्स। ओके, तो नोट कर लेना कि जो रिड्यूसिंग पोटेंशियल होता है वाटर का वो ग्रेटर देन होता है Na plus Mg two plus. इसको नोट कर लो साथ में, क्योंकि यही मेन नोट है। अगर ये चीज़ समझ आ गई तो आपको पूरा वीडियो बड़ी आसानी से समझ आएगा, कोई भी क्वेश्चन कर पाओगे Product of Electrolysis के। तो दैट मीन्स H2O का जो रिड्यूसिंग पोटेंशियल होता है वो Na plus, Mg two plus, Al three plus, K plus, C A two plus, इन सबसे ज़्यादा होता है। ज़्यादा का क्या मतलब है, कैसे यूज़ करना ज़्यादा को, उसको बाद में बताता हूँ। और अगर आप H2O के रिड्यूसिंग पोटेंशियल की बात करोगे तो copper two plus, A G plus, A U three plus, C D two plus, Z N two plus से कम होता है। आई होप आपने ये नोट कर लिया होगा। और जब आप oxidising पोटेंशियल की बात करते हो तो oxidising पोटेंशियल का बेसिकली क्या होता है कि आपका H2O का oxidation potential होता है वो F minus, S O three two minus, S O four two minus, S N O three minus, S two O three two minus, इन सबसे ज़्यादा होता है। और अगर आप oxidation potential ऑफ वाटर की बात करोगे with respect to chlorine minus, B R minus और आई माइनस तो कम होता है। अब ज़्यादा कम, oxidation potential, reducing पोटेंशियल, इन सब का क्या पर्पस है, ये सारी चीज़ें देखते हैं हम कि कैसे हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो सिंपली मैं क्या करता हूँ, सबसे पहली चीज़ स्टार्ट करने से पहले आपको ये बता देता हूँ कि जो Product of Electrolysis होता है, Product of Electrolysis ये जो डिपेंड करता है, ठीक है, ये जो डिपेंड करता है बच्चों, ये दो चीज़ों पे करता है, आपका nature of electrolyte, nature of electrolyte and type of electrode जो आपने यूज़ करा है। ठीक है, nature of material that means electrode एंड दूसरा इलेक्ट्रोलाइट। इन दोनों चीज़ पर डिपेंड करता है। जो electrode होता है वो बच्चों इनर्ट हो सकता है, जैसे platinum हो गया, gold हो गया, पीटी पीडी हो गया, ये सारी चीज़ें। और आपका reactive भी हो सकता है, इनर्ट भी हो सकता है और एक्टिव भी हो सकता है, एक्टिव भी हो सकता है। आपने कभी कभी सुना होगा कि platinum पैलेडियम की जगह आपका कॉपर electrode ले लिया, जिंक electrode ले लिया, तो ये सारे एक्टिव होते हैं और जो ऊपर वाले होते हैं वो इनर्ट होते हैं। जो इनर्ट होता है वो पार्टिसिपेट नहीं करता reaction में, एक्टिव वाले करते हैं। तो दोनों में फ़र्क है। और दूसरा कि आपने इलेक्ट्रोलाइट कैसा लिया है, आपका बिल्कुल नॉर्मल जैसे मोल्टन फॉर्म में है वो इलेक्ट्रोलाइट, जैसे NaCl molten हो गया या एक्वस है। एक्वस का मतलब क्या हो गया बच्चों, आपने वाटर मिक्स कर रखा है और जैसे आप वाटर मिक्स कर दो तो यहीं पे आपको कंफ्यूजन स्टार्ट हो जाती है कि अब क्या बनेगा Product of Electrolysis, क्योंकि मोल्टन स्टेट में आपके लिए फिर भी प्रिडिक्ट करना ईजी है। कैसे ईजी है मैं वो आपको बताता हूँ, ठीक है। तो ये दो चीज़ें हैं जिस पर डिपेंड करते हैं और उन दोनों चीज़ में इस तरीके के वेरिएशन हो सकते हैं कि electrode इनर्ट हो सकता है, एक्टिव हो सकता है, और इलेक्ट्रोलाइट आपका मोल्टन प्योर फॉर्म का हो सकता है या एक्वस हो सकता है जिसमें आपने वाटर मिक्स कर दिया है। तो अब एक एक करके एग्जाम्पल लेते हैं और समझते हैं। I hope आपको बेसिक चीज़ समझ आई होगी किस किस चीज़ पर डिपेंड करता है। अब देखो आपके पास molten NaCl है, ठीक है, molten NaCl है, तो molten NaCl किस में टूटेगा बच्चों, Na plus plus Cl minus में, हाँ या ना। ये किस में टूटेगा, Na plus और Cl minus में। तो सपोज करो आपके पास ये सेटअप है, ओके, और आपके पास Na plus, जैसे आपने ये इलेक्ट्रोलाइट है तो यहाँ पे क्या होगा, Na plus Cl minus, Na plus Cl minus, okay. अब सिंपल सी चीज़ है बच्चों कि यहाँ पे आपका नेगेटिव है, यहाँ पे आपका पॉजिटिव है, तो जो ये नेगेटिव वाला है ये पॉजिटिव के साइड जाएगा, पॉजिटिव वाला नेगेटिव के साइड जाएगा, तो ऑपोजिट पे जाएंगे। Product of Electrolysis इसी चीज़ पर डिपेंड करता है कि electrode के पास कौन सा आयन जा रहा है। तो हमें पता है कि जब molten NaCl है तो molten NaCl में आपके पास Na plus और Cl minus के अलावा तो कुछ होगा ही नहीं ना। तो आपके पास पता है आपको कटायन एक ही है Na plus और अनायन एक ही है Cl minus, तो वो ऑपोजिट वाले electrode के पास चले जाएंगे। और जैसे electrode के पास जाएंगे तो क्या होगा बच्चों कि सोडियम प्लस एक इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, ओके, सोडियम प्लस एक इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, क्या बन जाएगा, सोडियम सॉलिड। तो ये क्या हो गया, इसका रिडक्शन हुआ ना, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन को क्या बोलते हो, रिडक्शन। और क्लोरीन माइनस क्या करेगा बच्चों, Cl में कन्वर्ट हो जाएगा एक इलेक्ट्रॉन लूज करके। तो बेसिकली क्लोरीन Cl2 के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, तो हाफ Cl, ये मैं reaction लिख दूंगा। तो Product of Electrolysis इस केस में बच्चों क्या हो गया, sodium solid and chlorine gas, क्योंकि यही फाइनल प्रोडक्ट बने ना। यहाँ पे आपका रिडक्शन हुआ और यहाँ पे आपका ऑक्सीडेशन हुआ, तो anode पे आपका ऑक्सीडेशन हो जाएगा आपका यहाँ पे ऑक्सीडेशन हो गया और यहाँ पे आपका रिडक्शन हो गया, कैथोड पे रिडक्शन हो गया, कैथोड पे रिडक्शन हो गया, एनोड पे ऑक्सीडेशन हो गया। तो आपको समझ आ गया कि Na और Cl माइनस, यहाँ पे क्लोरीन गैस और सोडियम सॉलिड ही बन सकते हैं, बिकॉज आपके पास दो, आपके पास इलेक्ट्रोलाइट के अंदर मोल्टन स्टेट में खाली एक ही, मतलब एक ही कटायन है, एक ही एनायन है, कंफ्यूजन वाली कोई बात ही नहीं है, ठीक है। बट क्वेश्चन है कि कंफ्यूजन क्रिएट कब होती है, वो मैं आपको एग्जांपल बता देता हूँ, आपको क्लियर हो जाएगा अच्छे तरीके से, ठीक है। अब सपोज करो, इसको मैं मिटाता हूँ, आप इसको नोट कर लेना, अगर नोट करना हो तो पॉज करके। अब आपके पास प्रॉब्लम ये आ गई कि आपके पास अब मोल्टन की जगह aqueous NaCl है। अभी aqueous NaCl का मतलब क्या है कि NaCl की वजह से Na प्लस और Cl माइनस तो होगा ही होगा, आपका वाटर की वजह से H प्लस भी होगा और OH माइनस भी होगा। तो क्वेश्चन है कि इनमें से कोई एक ही electrode के पास जाएगा और जो पहले जाएगा उसके वजह से प्रोडक्ट बन जाएगा, हाँ या ना। जो पहले इन दोनों से जाएगा प्रोडक्ट उसकी वजह से बन जाएगा। तो जब खाली हमारे पास मोल्टन था तो हमने देखा था प्रोडक्ट बना था sodium solid plus Cl2 gas, ये दो प्रोडक्ट बने थे। अब हम ये देखना चाहते हैं कि ये चीज़ ऐड करने के बाद जो एक्वस करने का फर्क क्या पड़ा। अब देखते हैं सिस्टम को, ठीक है। यहाँ पे सोडियम प्लस भी है, H प्लस भी है, Cl माइनस भी है, OH माइनस भी है, ओके। और ये सिंपली अगर मैं बात करूँ तो ये आपका प्लस है, ये माइनस है, तो ये इधर जाना चाहिए, इनमें से किसी एक को इधर जाना चाहिए। अब कौन कैसे जाएगा, इस चीज़ के लिए जो मैंने आपको ये नोट करा ना, ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। देखो पेपर में कभी भी आएगा, या तो कोर फॉर्म में मोल्टन चीज़ होगी या एक्वस होगा। और एक्वस होगा तो हमेशा उसको वाटर से कंपेयर करोगे। किस चीज़ को कंपेयर करोगे? जो आयन आपके बन चुके हैं। समझ में आई बात? तो दैट मीन्स अगर NaCl की बात करता हूँ तो NaCl में क्या है बच्चों, Na प्लस और Cl माइनस, ओके। अब मैं ये देखूंगा कि Na प्लस, जब भी आप प्लस वाले को देखते हो तो आप reduction potential देखते हो वाटर के रिस्पेक्ट में, जिसका reduction potential ज़्यादा है वो electrode पे जल्दी जाएगा। और अगर आप ऑक्सीडेशन की बात करते हो, जहाँ पे ऑक्सीडेशन हो रहा हो, जो इलेक्ट्रॉन लूज करता है, तो उस केस में oxidation potential देखते हो। रिडक्शन होना तो reduction potential देखूंगा, ऑक्सीडेशन होना तो oxidation potential देखूंगा मैं, है ना। तो वाटर के रिस्पेक्ट में देखोगे, क्योंकि H प्लस और OH माइनस कहाँ से आया, वाटर से आया है, है ना। H प्लस और OH माइनस ये वाटर से आए हैं, ठीक है। अगर मैं आपको, आपके लिए थोड़ा सा reaction को ईजी कर दूं तो कभी भी H प्लस OH माइनस में नहीं होता, मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूं। अदरवाइज क्या करता है, वाटर ही करता है ये reaction, ठीक है, वो वाटर ही करता है। वाटर इलेक्ट्रॉन गेन भी कर सकता है। अगर उसने इलेक्ट्रॉन गेन कर लिया, वाटर ने इलेक्ट्रॉन गेन कर लिया तो वो H2 गैस बनाता है, ठीक है।
O H minus, इसको आप बैलेंस कर लोगे। और अगर वाटर ने इलेक्ट्रॉन लूज करा है तो वो क्या करता है बच्चों, ऑक्सीजन बनाता है और फोर हाइड्रोजन लूज करता है, प्लस आपका क्या हो जाएगा, चार इलेक्ट्रॉन भी लूज करेगा, ठीक है। टू नंबर दो यहाँ पे हो गए, दो यहाँ पे हो गए। तो इसका मतलब क्या है कि वाटर जब इलेक्ट्रॉन गेन करता है तो वो एच टू गैस बनाता है, तो दैट मीन्स कभी भी water that means H plus जाएगा electrode के पास तो वो क्या बनाएगा, हाइड्रोजन प्रोडक्ट बनाएगा। और कभी भी वाटर अगर इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा होगा तो वो क्या बनाएगा, ऑक्सीजन प्रोडक्ट बनाएगा। तो ये दो चीज़ नोट कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी वाटर को हम कंपेयर कर रहे हैं Na plus और Cl minus से और देखेंगे कि क्या प्रोडक्ट बनेगा। तो I hope आपने इस चीज़ को नोट कर लिया। मैं इसको मिटाता हूँ। अब अगर आपको ये चीज़ समझ आ गई है तो सिंपल सी चीज़ है, आपको कंफ्यूजन की थी कि किस में थी कि Na plus और H plus में। तो Na plus और H plus में पहले कौन जाएगा, तो Na plus और H plus, H plus का मतलब वाटर, वाटर से कंपेयर करो Na plus को, तो Na plus से ज़्यादा होता है वाटर का रिड्यूसिंग पोटेंशियल। तो ऑब्वियस सी बात है ये H plus पहले चला जाएगा यहाँ पे, और जब वाटर इलेक्ट्रॉन गेन यहाँ पे क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, तो हमें पता है प्रोडक्ट क्या बनेगा बच्चों, एच टू गैस। कभी भी वाटर पहले पहुंच गया reduction potential वाले electrode, इस वाले electrode पे, तो हमेशा प्रोडक्ट क्या बनेगा आपका, H2 बनेगा। Now coming back to chlorine minus और OH minus, OH minus again water है, तो वाटर से मैं कंपेयर करूंगा इसको, तो ध्यान से देखना कि वाटर का बच्चों क्लोरीन के कंपैरिजन में कम होता है, क्लोरीन का ज़्यादा होता है, है ना। यहाँ पे दिख रहा है मेरे को क्लोरीन का ज़्यादा है, तो पहले कौन जाएगा, यहाँ पे क्लोरीन जाएगा। तो क्लोरीन की वजह से अभी फिर दोबारा क्या बनेगा, हाफ सी एल टू गैस। तो इस केस में जैसी आपने, आपने molten NaCl लिया तो आपका प्रोडक्ट था Na solid and Cl gas. अब क्या हो गया, H2 and Cl gas. इस तरीके से एक्वस करते ही ये चेंज हो गया। समझ आई बात, बात? तो सिंपल सी चीज़ है बच्चों, आपने ये देखा कि जब भी आपके पास एक्वस होता है तो आपके पास जो कोई भी सब्सटेंस है, सपोज H two S O four है, तो H two S O four में क्या होगा बच्चों, H plus, मैं आपको एग्जांपल लेके बताता हूँ, आपको अच्छे तरीके से क्लियर होगा। तो ये बहुत ही सिंपल है, आपको अगर ये चार्ट अच्छे से याद है तो बस आपके लिए तो बल्ले बल्ले आसानी से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। बट ये चार्ट हमेशा बाय हार्ट कर लेना। एच टू एस ओ फोर है, ठीक है, एच टू एस ओ फोर है। सिंपल अगर बच्चों एच टू एस ओ फोर होता तो मैं अभी electrodes नहीं बना रहा, कंफ्यूजन हो जाएगी आपको। H plus and S O four two minus है, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है बच्चों, प्रोडक्ट किसकी वजह से बनेगा, H plus की वजह से एच टू गैस निकल जाएगा और S O four two minus अकेला अनायन है तो आपका इसकी वजह से प्रोडक्ट बन जाएगा। लेकिन अगर आपने एक्वस कर दिया तो आपको पता है कि एक्वस एच टू ओ आ गया एक्स्ट्रा, तो इसमें H plus और ओ एच माइनस एक्स्ट्रा आ गया।
हाँ या ना, H प्लस और OH माइनस एक्स्ट्रा आ गया, तो देखो H प्लस ही है दोनों, तो कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला, अभी भी हमारा इस साइड को तो H2 ही बनेगा आपका प्रोडक्ट। लेकिन अब यहाँ पे क्वेश्चन है कि दो माइनस आ गया, दो माइनस आते हैं, मैं अब देखूंगा कि किसका ज़्यादा किसका कम है। तो वाटर के रिस्पेक्ट में S O four two minus, S O four two minus का oxidation potential, क्योंकि नेगेटिव वाला है ना, तो नेगेटिव वाले का oxidation potential देखते हैं, पॉजिटिव वाले का रिड्यूसिंग पोटेंशियल देखते हैं। तो मैं देखूंगा कि वाटर का ज़्यादा है किसके रिस्पेक्ट में बच्चों, S O four two minus के रिस्पेक्ट में। तो पहले जो प्रोडक्ट इसके और इसकी वजह से बना था, अब प्रोडक्ट किसके वजह से वजह से बनेगा, इधर तो H प्लस ही है तो कोई दिक्कत नहीं है, H2 ही बनना है, लेकिन अब OH माइनस की, क्योंकि OH माइनस का oxidation potential ज़्यादा है तो प्रोडक्ट ऑक्सीजन गैस बन जाएगा। कभी भी oxidation potential में ऑक्सीजन पहले H2O पहले पहुंच जाए तो प्रोडक्ट H two O two बनेगा, ऑक्सीजन गैस। और अगर ये लोग पहले पहुंच गए, सिंपल सी चीज़ है कि अगर माइनस में ये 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 है तो उसमें वाटर ही हमेशा पहले पहुंचेगा, तो उस केस में ऑक्सीजन बनेगा प्रोडक्ट। अगर Cl minus, Br minus और I माइनस होता तो ऑब्वियसली बात है वाटर से ज़्यादा है उनका, तो यहाँ पे chlorine gas, bromine gas, iodine gas product बनता। यहाँ पे सिंपल सी चीज़ क्या है बच्चों कि वाटर का रिड्यूसिंग पोटेंशियल कॉपर इन सबसे कम है, तो इस केस में कॉपर सॉलिड ये सारी चीज़ें बनेगी। लेकिन सोडियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम इन सबसे ज़्यादा है वाटर का, तो इस केस में H2 बनेगा। तो आई होप बच्चों आपको बहुत अच्छे तरीके से क्लियर होगा कि Product of Electrolysis किस तरीके से कैलकुलेट करते हो। एनसीईआरटी में बहुत सारे क्वेश्चन है, उसको सॉल्व करो। अगर आप नहीं कर पाते हो तो कमेंट सेक्शन में लिखो आपसे कौन सा पर्टिकुलर क्वेश्चन नहीं हुआ, मैं उसको सॉल्व कराऊंगा। और वैसे भी जब इस चैप्टर का सॉल्यूशन, एक्सरसाइज का सॉल्यूशन लेके आऊँगा तो मैं सारे क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा, जहाँ पे आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा कि किस प्रोडक्ट के लिए, कौन कौन से क्वेश्चन के लिए क्या क्या उसके आपके फाइनल प्रोडक्ट बनेंगे। तब तक अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है बच्चों, आई होप आपको आई होगी, तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। Thanks for watching this video. I hope कि आप इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी, क्योंकि ये एक इस ऐसे टाइप का क्वेश्चन है जिसमें बच्चों को बहुत कन्फ्यूज़न होती है, वो हमेशा डाइसी रहते हैं कि अभी सही है कि गलत है। आई होप कि अगर आपको ये चीज़ समझ आ गई है तो बहुत आसानी से आप इस क्वेश्चन को कर पाओगे। Thanks for watching this video बच्चों, बाय बाय।